दोस्तों, आज मैं आपको भुक्कड़ बहुओं की नूडल्स दावत कहानी सुना रही हूँ। आओ आओ और पेट भर बिरयानी खाओ, सिर्फ और सिर्फ साठ रुपए में, जितनी मर्जी उतनी बिरयानी खाओ। आओ जी आओ, बिरयानी खाओ। रोड किनारे एक व्यक्ति बिरयानी और रायता बेच रहा था। साठ रुपए में भरपेट खाना बेच रहा था, फिर भी उसको इससे फ़ायदा ही हो रहा था। वह व्यक्ति कहता है, अरे पेट भर के खाने के चक्कर में लोग बिरयानी खाने तो आ जाते हैं, अरे अब एक आदमी कितना ही खा पाएगा, पर पेट भर खाना मिल रहा है, इस चक्कर से लोग आ तो जाते हैं, पर ज़्यादा खा नहीं पाते। तभी वहाँ पर माया, नीतू और सोनिया आती है। माया, अरे नीतू दीदी, सोनिया दीदी, दीदी बिरयानी रायता खाओगी क्या? बस सौ रुपये में जितना चाहो उतना खाओ। अरे सौ नहीं साठ, हाँ हाँ साठ रुपये में। नीतू, ए भाई तुम जो कह रहे हो सही है क्या? साठ रुपये में जितना चाहे उतना खा सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल ठीक सुना है आपने। अच्छा देख लो फिर पलट मत जाना बाद में। बिल्कुल नहीं पलटेंगे जी मैडम, आप खाइए तो सही, जितना आप मर्जी उतना खा सकते हैं। फिर उस ठेली वाले ने तीन प्लेट बिरयानी उन तीनों को दे दी। तीनों ने झट से वो एक प्लेट तुरंत ख़त्म कर दी। माया, नीतू, सोनिया बोलती हैं, वाह बेहद टेस्टी बिरयानी बनी है, और दो भैया। हाँ जी मैडम ये लीजिए। ठेली वाले ने उनको फिर और बिरयानी दे दी। तीनों ने पाँच मिनट में फिर खा ली। और दो भाई। ऐसे ही वो खाती रही और ठेली वाले उनको बार बार बिरयानी देता रहा। वो आदमी मन ही मन सोचता है, अरे ये तीनों कितनी भुक्खड़ हैं, ये इसी तरह खाती रही तो मेरी सारी बिरयानी ख़त्म हो जाएगी, ये तीनों तो बहुत ही बड़ी भुक्खड़ हैं। और हुआ भी ऐसा ही, उन तीनों ने सच में ही उसकी सारी बिरयानी ख़त्म कर दी। ठेली वाला कहता है, हे भगवान, इन तीनों ने तो मेरा सारा खाना ख़त्म कर दिया। आज से ये ऑफ़र बंद कर रहा हूँ, आज के बाद से साठ साठ रुपये में पेट भर खाना नहीं मिलेगा। आज तो मेरा काफ़ी नुकसान हो गया है। <laughs> फिर तीनों माया, नीतू और सोनिया हंसते हुए वहाँ से निकल गई। घर पर आते ही उन्होंने अपनी सास को बोला, माँ जी, माँ जी, खाना बन गया है क्या? बन गया हो तो हमारे लिए खाना लगा दो, हमें बड़े ज़ोरों की भूख लगी है। माया, नीतू और सोनिया ये तीनों बेहद ही भुक्कड़ थी और अपनी कॉलोनी में भुक्कड़ बहुओं के नाम से ही फेमस थी। उनकी सास सुनीता बोलती है, अरे बहुओं, तुम्हारा पेट है या गोदाम? जब देखो पेट में खाना ठूसते ही रहते हो। माँ जी, हमारा तो पेट ही है, बस हमें थोड़ा सी ज़्यादा भूख लगती है। उनकी सास कहती है, हैं बस थोड़ी सी ज़्यादा? अरे इसे बहुत ज़्यादा कहते हैं बहू। नीतू, अरे माँ जी आप क्यों फिक्र कर रही हो? अरे जब हमें पेट भर खाना ही नहीं खिला सकते तो हमारी शादी क्यों की अपने बेटों से? सोनिया, हाँ हाँ माँ जी बताइए। तभी नीतू के पति राकेश वहाँ आ जाता है।
हाँ जी, आप भी बता दो, अगर आप हमें खाना नहीं खिला सकते तो भेज दो हमें अपनी मायके, हम चले जाएंगे अपनी माँ के घर। राकेश, अरे बाबा नहीं नहीं, तुम तीनों कहीं नहीं जाओगी, यहीं पर रहोगी सबके साथ। और यही रही खाने की बात, तो क्यों नहीं खिला सकते हम तुम्हें खाना? अरे तुम लोगों को जितना खाना खाना है उतना खाओ। अरे समाज के लोग क्या कहेंगे कि अपनी बीवियों को हम खाना भी नहीं खिला सकते क्या? पर तभी से उन तीनों भुक्कड़ बहुओं को खाना खिलाने में सुनीता और उसके तीनों बेटे बहुत परेशान हो गए। सुनीता मन ही मन, अरे अच्छी तरह सुकून से जी रहे थे, पता नहीं क्यों इन तीनों को हम यहाँ ले आए। अरे ऐसा ही चलता रहा तो देखना एक दिन हम कंगाल हो जाएंगे और भीख मांग मांग कर अपना गुजारा करना पड़ेगा। सुनीता तो अपनी इन भुक्कड़ तीनों बहुओं से बेहद दुखी थी, पर ये तीनों ही भुक्कड़ बहुएं सुनीता के दुख का कारण अकेली नहीं थी। दरअसल सुनीता की बहन अनीता वहीं पास ही रहती थी। वो सुनीता से ज़्यादा धनवान थी और हर रोज़ शाम वह अपनी बहन सुनीता से मिलने घर पर आती थी। अनीता, अरे सुनीता दीदी, एक ज़मीन बेहद सस्ते में मिल रही है, आने वाले समय में वहाँ से मेट्रो भी गुजरेगी, मैं और बेहद उसके दाम बढ़ जाएंगे। मैं सोच रही थी कि ख़रीद लूँ उसे। सुनीता, हाँ हाँ ख़रीद ले अनीता। अनीता, वो ना पैसे ज़रा ज़्यादा हो गए हैं, अब ना तो घर में रख सकते हैं और ना ही बैंक में, तो सोचा ज़मीन में ही इन्वेस्ट कर देते हैं। हाँ हाँ हाँ, अरे दीदी चाय तो पिला दो अदरक वाली। फिर सुनीता अनीता के लिए चाय लेकर आई। अनीता, अरे दीदी इसमें दूध डाला कि नहीं डाला, कितनी काली चाय बनाई है, दूध कम पड़ गया था क्या घर में? मुझे तो दूध दूध की चाय पसंद है। अरे हमारे पास पैसों की कोई कमी नहीं है ना। <laughs> सुनीता अपनी भुक्कड़ बहुओं से भी ज़्यादा दुखी तो अपनी बहन अनीता से थी। सुनीता, हे भगवान, मेरी तो ज़िंदगी ही बर्बाद हो गई। दिन में तीन बार अपनी भुक्कड़ बहुओं के लिए खाना पकाना, उन्हें देना और शाम को इस अनीता के ताने सुनना। अरे ये जीना भी कोई जीना है? कभी-कभी तो लगता है यहाँ से कहीं दूर चली जाऊँ, ये सब माया जाल छोड़ के। इस कारण सुनीता हमेशा ही दुखी और चिड़चिड़ी सी रहने लगी। उसकी बहुओं से भी उसकी बनती नहीं थी। अब सुनीता बेहद अकेलापन महसूस करती थी। वो अकेले ही घर का सारा काम करती रहती थी और तीनों भुक्कड़ बहुएं सारा दिन एक जगह बैठकर चुगलियाँ करती रहती थी। ये देखकर सुनीता अंदर ही अंदर बेहद चिढ़ती थी, पर वो अकेली थी, कर भी क्या सकती थी। इसी तरह दिन गुजर रहे थे। एक दिन अनीता सुनी अनीता ने सुनीता को अपने यहाँ पार्टी में बुलाया। अरे दीदी, मेरे घर पर किट्टी पार्टी है, मेरी सारी दोस्त आएंगी, तुम भी उस दिन ज़रूर आना। तरह तरह का खाना और नूडल्स खा बनेगा, तुम भी खा लेना। ठीक है अनीता, मैं आ जाऊंगी।
सुनीता ने ये सोचा कि अनीता की सहेलियों से मिलकर शायद उसे थोड़ा सा सही लगे, पर अनीता तो कुछ और ही सोचे बैठी थी। सुनीता पार्टी में पहुँची तो देखा वहाँ पर अनीता की सहेलियाँ महंगे महंगे कपड़ों और ज्वेलरी पहने बैठी थी। अनीता की एक सहेली कहती है, अरे अनीता तो ये है तुम्हारी बहन? अनीता, हाँ हाँ यही है मेरी गरीब बहन। अरे तुम लोग बुरा मत मानो, इसको तो मैंने यहाँ खाना देने के लिए बुलाया है, जो मैंने नूडल्स मंगाए हैं वो ये सर्व करेगी। अरे सुनीता दीदी अब आ गई हो तो जल्दी से खाना सर्व कर दो। सुनीता, अरे हद में रह अनीता, मैं कोई तेरी मेड हूँ क्या? अनीता, हाँ हाँ मेड की तरह ही तो हो। अरे मेरे घर में मेड भी तुमसे ज़्यादा रईस है। <laughs> सुनीता को बेहद गुस्सा आता है और वो बहुत दुखी भी होती है। सुनीता, अरे तुझे अपने पैसों का बड़ा घमंड है ना, तू सोचती होगी कि तू बहुत अमीर है। हाँ वो तो मैं हूँ ही, और मेरे पास बहुत पैसा है और मुझे इसका अभिमान भी है। <laughs> सुनीता, अच्छा तो तू किसी को खाना भी खिला सकती है? उसकी सहेलियाँ, अरे ये तो इसके बाएं हाथ का खेल होगा। सुनीता, अच्छा तो मेरी तीनों बहुओं को नूडल्स की दावत पे बुला, और अगर तूने उनका पेट भर दिया तो मैं मान जाऊंगी कि तू अमीर है। अनीता सुनीता की भुक्कड़ बहुओं के बारे में पहले से ही जानती थी, पर अपने दोस्तों के आगे वो ना ना कर पाई। अनीता, हाँ हाँ ले आओ तीनों को, मैं भरपेट नूडल खिलाऊंगी उन्हें। ठीक है अच्छा मैं उन्हें लेकर आती हूँ, पर मेरी एक शर्त है कि तू उन्हें उनका पेट भरने तक नूडल खिलाती रहेगी। हाँ हाँ भाई तू उन्हें ले तो आ। फिर सुनीता घर आई और अपनी तीनों बहुओं को नूडल्स पार्टी के विषय में बताया तो नूडल पार्टी सुनकर तीनों के मुंह में पानी आ गया और तीनों चलने को तैयार हो गई। हाँ माँ जी चलो जल्दी चलो माँ जी, अरे मुझे तो नूडल्स का नाम सुन के ही ज़्यादा भूख लगने लगी है, कब से हमने नूडल्स भी नहीं खाए हैं, चलो जल्दी चलो माँ जी। सुनीता कहती है, सुनो बहू, मैंने हमेशा ही तुम्हें खाने पर टोका है कि कम खाया करो, पर आज मैं तुम्हें कह रही हूँ, आज खूब खाना खाना जब तक तुम्हारा पेट और मन ना भर जाए। आज उस अनीता के घमंड को तोड़ दो। बहुएं कहती है, माँ जी आप बिल्कुल फिक्र ना करें। दूसरी बहू, हाँ जी माँ जी फिक्र नॉट, आपकी इंसल्ट का बदला आज हम लेकर ही रहेंगे। फिर सुनीता अपनी तीनों बहुओं को लेकर अनीता के घर गई। बहू कहती है, माँ जी जल्दी ला दो नूडल्स, मासी जी जल्दी ला दो नूडल्स, हमें जोरों की भूख लगी है। फिर अनीता नूडल्स लाती है। तीनों ने दो मिनट में नूडल्स खा लिए। फिर दूसरी बहू, अरे मासी जी और लाओ, ये तो बस ट्रेलर था। अनीता ने फिर ऑनलाइन नूडल्स मंगाए। दस मिनट में वो नूडल्स आ गए, पर उनकी बहू ने दो मिनट नहीं लगाई उनको खाने में। बहू, अरे मासी जी ये क्या, इतना जरा जरा सा नूडल ला रही हैं आप, अरे जो ज़्यादा सा मंगाओ और लाइए।
बहू, अरे मौसी जी कढ़ाई भर भर के मंगाओ। अनीता, हैं कढ़ाई भर भर के? फिर अनीता ने आसपास के सारे रेस्टोरेंट को फ़ोन फ़ोन करके नूडल्स मंगा लिए। सुनीता भी वहीं खड़ी खड़ी हंस रही थी। थोड़ी देर बाद आसपास के रेस्टोरेंट के सारे रेस्टोरेंट के नूडल्स ख़त्म हो गए। तब अनीता ने दूर दूर के रेस्टोरेंट नूडल्स ऑर्डर किए। नूडल्स आते रहे। अनीता पैसे डिलीवरी बॉय को देती रही, बहुएँ नूडल्स खाती रही। ऐसे करते करते सुबह हो गई। तीनों बहुओं ने रात भर नूडल्स खाए, पर डकार उन्होंने सुबह को ली। सुबह बहुएँ बोली, मासी जी अब ज़रा बिरयानी भी हो जाए तो बस मज़ा ही आ जाए। ये सुनकर अनीता गुस्से में भर के बोली, अरे अब मेरे सारे पैसे ख़त्म हो गए हैं, मेरे पास पैसे नहीं हैं, जाओ तुम लोग अब यहाँ से। सुनीता, अरे ऐसे कैसे, तू तो बड़ी पैसों वाली है ना। अपनी उसकी सहेलियाँ भी कहती हैं, अरे अनीता इनसे तूने ही तो पंगा लिया था, अब कहाँ गए तेरे वो पैसे? अनीता, अरे नहीं है मेरे पास और पैसे, जाओ तुम लोग यहाँ से, वह रोते हुए कहती है। सुनीता हंसती, अभिमानी महिला, अब से मेरे घर नहीं आना तू। अरे तू तो पेट भर के किसी को नूडल्स भी नहीं खिला सकती, बड़ी आई थी पैसों का घमंड दिखाने। फिर सुनीता अपनी तीनों बहुओं को लेकर अपने घर वापस आ गई। अब उन तीनों बहुओं के साथ सुनीता की अच्छी दोस्ती भी हो गई। बहू कहती है, क्यों माँ जी, हमने अच्छा सबक सिखाया ना अनीता मासी को? हाँ हाँ बिल्कुल सही किया, अरे अब उसके पैर नहीं पड़ेंगे यहाँ आने को। दूसरी बहू कहती है, माँ जी हम बिना वजह ही आपसे पंगा लेते थे, पर आप तो कितनी अच्छी हैं, अब से हम एक साथ मिलकर काम करेंगे। वैसे माँ जी हम टिफ़िन बनाकर घर बैठे पैसे भी कमा सकते हैं, वो तो हम जानते हैं कि हम ज़्यादा खाते हैं, पर अब से मिलकर हम सब कमाएंगे भी और खाएंगे भी। फिर तभी से तीनों बहुओं ने सुनीता के साथ मिलकर टिफ़िन बनाना और उसको बेचना शुरू किया और सुखी सुखी रहने लगे। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.